हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा ब्रेंटफोर्ड वर्सेस ब्राइटन के बीच। मैच का वेन्यू होगा ब्रेंटफोर्ड, किक ऑफ होगा रात में 12:30 AM पे। तो ब्राइटन का ये वाला सीजन अभी तक बहुत ज़्यादा अच्छा जा रहा है। अभी ये टॉप सिक्स या सेवन पोजीशन में है। ऑल्दो इनके एक मैनेजर जो थे, जो स्टार्टिंग पाँच छः मैचेस में इनके मैनेजर थे ग्राहम पॉटर, जिन्होंने कि लास्ट सीजन भी, लास्ट दो सीजन मतलब ब्राइटन में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था, वो क्लब छोड़ के चेल्सी के मैनेजर बन गए। बट जो ग्राहम पॉटर के रिप्लेसमेंट के तौर पे यहाँ पे न्यू मैनेजर आए डिजर्बी, उनके अंडर में भी अभी तक ब्राइटन ने दो मैचेस खेले और दोनों में उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया। ऑल्दो दोनों मैचेस में इनके हाथ एक भी जीत नहीं लगी। एक इन्होंने लिवरपूल के अगेंस्ट थ्री थ्री का ड्रॉ खेला, एक ये टॉटनम के अगेंस्ट वन नील नैरो हारे हैं। बट स्टिल दो बड़ी टीम के अगेंस्ट उन दोनों मैचेस में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव्स हमें देखने को मिले हैं, जिसे कि देख के लग रहा है आगे के मैचेस में ब्राइटन अंडर न्यू मैनेजर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। बात की जाए ब्रेंटफोर्ड की, स्टार्ट इनका सीजन अच्छा रहा था, इन्होंने स्टार्ट में मैन यूनाइटेड को भी हराया था, बट रिसेंट फॉर्म इनकी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। फिलहाल इस मैच में वैसे कोई क्लियर कट फेवरेट नहीं है, बट मैं या तो हल्का सा एडवांटेज ब्राइटन को दूंगा क्योंकि ये ज़्यादा अच्छा फुटबॉल खेल रहे हैं, या मैं एक बैलेंस टीम बनाऊंगा स्मॉल लीग में क्योंकि ब्रेंटफोर्ड को हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, इनके घर में मैच है, होम सपोर्ट इनके पास होगा। दूसरी चीज़, ये कैपेबल है पूरी तरह से ब्राइटन को हराने में या ड्रॉ कराने में, बट फिलहाल के लिए या तो मैं एक बैलेंस टीम बनाऊंगा या मैं हल्का सा एडवांटेज यानी कि स्लाइट एडवांटेज ब्राइटन को देके अपनी टीम बनाऊंगा स्मॉल लीग में। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है ना, आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। 4600 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए आप मेरे Telegram Channel से। अब मैं आपको दिखाता हूँ पॉइंट्स टेबल ग्रुप, मतलब पॉइंट्स टेबल देखिए आप। ब्राइटन फिलहाल सेवन पोजीशन में और टीम से इन्होंने एक मैच कम खेला है जो ऊपर की टीम ने। आठ में इन्होंने चार मैच जीते हैं, दो ड्रॉ दो लॉसेस हैं, अच्छे चौदह गोल मारे हैं, सिर्फ नौ गोल कंसीड किया और फोर्टीन इनके पॉइंट है। तो अटैक से लेकर डिफेंस तक अभी तक ब्राइटन ने काफी सॉलिड डिस्प्ले प्रोड्यूस किया है। ब्रेंटफोर्ड एक मिड टेबल में इलेवन पोजीशन में, नौ में दो मैच जीते हैं, चार ड्रॉ तीन लॉसेस हैं, सोलह गोल स्कोर किए जो कि अच्छा है, बट सत्रह गोल इन्होंने कंसीड भी कर दिए। इस सीजन थोड़ा सा डिफेंसिव वाइज ये अच्छा नहीं खेल रहे हैं और टेन इनके पॉइंट हैं। अब मैं आपको दोनों का रिसेंट रिजल्ट दिखाता हूँ। तो जो ब्राइटन यहाँ पे अपना लास्ट मैच खेल के आई है, वन नील नैरो टॉटनम के अगेंस्ट हारी है, लेकिन इस मैच में ब्राइटन ने परफॉर्मेंस अच्छा किया था, वो एक केन ने एक बहुत एक्सेप्शनल गोल मार दिया, उस वजह से हार गए। जबकि ब्रेंटफोर्ड को तो इस मैच से पहले वाले मैच में न्यू कासल ने फाइव वन के मार्जिन से बुरी तरह से थ्रैश किया है, जो एक गोल आया था उनके टेलिस्मैन टोनी ने पेनल्टी में स्कोर किया था। तो ये दोनों टीम यहाँ पे हार के आई है। बाकी मैंने बता दिया मैच किसी भी साइड किसी भी साइड जा सकता है, लेकिन मैं फिलहाल के लिए हल्का एडवांटेज ब्राइटन को दूंगा या मैं एक बैलेंस टीम बनाऊंगा स्मॉल लीग में। तो डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। पहले बात ब्राइटन की करते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे कोई क्लियर कट फेवरेट नहीं है, मैं एक बैलेंस टीम बनाने वाला हूँ या मैं ब्राइटन को एडवांटेज देने वाला हूँ। तो मैं अभी के लिए सिक्स फाइव का कॉम्बिनेशन ले रहा हूँ ब्राइटन के फेवर में। अगर मैं छह प्लेयर ब्राइटन के भी करूँ, मैं पांच प्लेयर भी करूंगा ब्रेंटफोर्ड के।
बट अगर आपको लगता है क्लियर कट फेवरेट ब्राइटन है तो आप सेवन फोर का कॉम्बिनेशन भी ब्राइटन के फेवर में ले जा सकते हैं। तो ब्राइटन की प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। याकूब मोटर इनके लिए बाहर है, सबसे बड़ी न्यूज़ यही है। रॉबर्ट सेंचेस इनके गोलकीपर होने वाले हैं। थ्री इन द बैक में खेलेंगे वेल्टमैन, डंक और वेस्टर्न इनके तीन सेंटर बैक। इसके अलावा सॉली मार्च और स्टूपिनान होंगे इनके दो विंग बैक्स। बाकी मार्च हटा के चारों डिफेंडर आपको फैंटेसी प्लेटफॉर्म में डिफेंस सेक्शन में मिलेंगे। फिलहाल मैं यहाँ से दो डिफेंडर श्योरली पिक कर रहा हूँ। आपको ज़्यादा अच्छा क्लीन शीट का चांस लग रहा है, आप तीन भी पिक कर सकते हैं, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है ना कि शायद एक आध गोल ब्रेंटफोर्ड भी मार सकते हैं। अगर ब्राइटन फेवरेट भी है, जीतेंगे भी, आई थिंक टू वन ऐसी स्कोर लाइन हो सकती है, या मुझे लग रहा है एक ड्रॉ भी हो सकता है, वन वन टू टू की भी स्कोर लाइन पॉसिबल है। फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी टॉप टू चॉइस है डंक एंड वेल्टमैन। ये दोनों डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं, दोनों का सिलेक्शन आई है और ये दोनों ही हेडेड गोल लगा सकते हैं, इस वजह से मैं इन दोनों को पिक करके चल रहा हूँ। अगर आपको इनका तीसरा डिफेंडर भी पिक करना है, वेबस्टर वर्सेस स्टूपिनान में आप अपना कॉल लेना। स्टूपिनान अटैकिंग वाइज बहुत अच्छे हैं, कुकुरेया के रिप्लेसमेंट है, लेकिन अभी तक डीजर्बी के अंदर में दोनों मैचेस में 65 मिनट के मार्क में सब्सिट्यूट हुए हैं, ये चीज़ ध्यान रखनी है। और बहुत ज़्यादा असिस्ट वगैरह नहीं दिए, बट ये अटैकिंग पोजीशन में आ रहे हैं, जबकि वेबस्टर डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं और हेडर में भी सॉलिड है। तो आपको दो से ज़्यादा तीन पिक करने हैं तो आप इन दोनों में अपने अकॉर्डिंग कॉल ले लेना। फिलहाल मैं सिर्फ दो पिक कर रहा हूँ और मैं एक या दो वहां से भी पिक करूंगा, जिससे कि मेरा एक बैलेंस बन जाए डिफेंस सेक्शन में। मिडफील्ड में मैं मैक एलिस्टर को शोरली पिक करूंगा और मैं ट्रोसार्ड को शोरली पिक करूंगा। एलिस्टर ने लास्ट जो टॉटनम के अगेंस्ट मैच हुआ था ना, उसमें 45 से 50 पॉइंट दिए थे विदाउट गोल असिस्ट, जिसमें कि 20 पॉइंट इन्होंने सिर्फ पासेस ही पासेस में दिए थे, बहुत ज़्यादा पासेस किए थे, थोड़े बहुत इन्होंने ट्रैकलिंग इंटरसेप्शन की और इन्होंने क्रिएटिविटी भी शो की, आई चांस क्रिएट भी किया। और दूसरी चीज, ये ब्राइटन के मेन चॉइस पेनल्टी टेकर भी है, इस वजह से मिडफील्ड में मैक एलिस्टर हंड्रेड परसेंट में रिकमेंड करूंगा और मैं ट्रोसार्ड को भी हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा। अभी recently last to last match में लिवरपूल वाले मैच में हैट्रिक मार के आ रहे हैं लिवरपूल जैसे अपोनेंट के अगेंस्ट, और इस मैच में अगर आप ब्राइटन को बैक कर रहे हैं, ट्रोसार्ड कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन होंगे इस मैच में। आप देखिए सीएन के इनके टॉप स्कोरर भी है, पांच गोल और एक असिस्ट के साथ, तो ट्रोसार्ड मस्ट पिक है और मैक एलिस्टर मस्ट पिक रहने वाले हैं। फिलहाल काइसीडो आपके लिए मिडफील्ड में एक ऑप्शन हो सकता है, अगर आपको लग रहा है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, विदाउट गोल असिस्ट बीस से पच्चीस से पॉइंट दे सकते हैं। टॉटनम वाले मैच में इन्होंने भी आई थिंक फोर्टी के आसपास पॉइंट दिए थे विदाउट गोल असिस्ट, लेकिन इतने कंसिस्टेंट भी नहीं है, बट श्योरली आपके लिए एक ऑप्शन हो सकता है। फिलहाल मैंने पिक नहीं किया। अगर आपको मिडफील्ड में एक प्लेयर पे पॉइंट लेना है ना, वो सॉली मार्च हो सकता है। पिछले दोनों मैचेस में एक गोल मारने की क्लोज है, एक दो ऐसे ऑन टारगेट ले रहा है, या तो वो डिफ्लेक्ट होकर इधर उधर चले जा रहे हैं या वो गोलकीपर सेव कर ले रहा है। आई थिंक ये ड्यू है, आज नहीं तो नेक्स्ट कुछ मैचेस में इनका गोल आ सकता है। तो मिडफील्ड में आपको पॉइंट लेना ना, मार्च में पॉइंट ले सकते हैं, ऑल्दो विदाउट गोल असिस्ट बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट है, बट किसी किसी मैच में ठीक ठाक पॉइंट दे जाते हैं। फिलहाल मैंने पिक नहीं किया, लेकिन आप पॉइंट टेकर है, आप मिडफील्ड में सॉली मार्च के साथ जा सकते हैं। फॉरवर्ड सेक्शन में मैं पास्कल ग्रोस को भी करूंगा, सारे कॉर्नर के लेते हैं, फ्री के लेते हैं, तीन गोल दो असिस्ट कर चुके हैं, सीजन अच्छा जा रहा है, तो मैं अभी के लिए इनको शोली पिक करने वाला हूँ, सिलेक्शन भी काफी ज्यादा हाई है। अब मैं एक प्लेयर को और पिक कर रहा हूँ, वो है डैनी वेलबेक। लेकिन डैनी वेलबेक वाले प्लेस में ना आप अपोनेंट से ब्यूमो करके एक अटैकर है ब्रेंटफोर्ड का, उस प्लेयर को भी पिक कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग कॉल लेना, लेकिन मुझे डी जर्बी के अंडर में डैनी वेलबेक काफी अच्छे नजर आ रहे हैं, इनकी मूवमेंट अच्छी है, कई बार ये गोल असिस्ट मारने के क्लोज आ रहे हैं। मेन चीज ये फुल 90 मिनट खेल रहे हैं, जो कि पॉटर के अंडर में नहीं खेलते थे, इस वजह से अभी के लिए मैं वेलबैक को पिक कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट ब्राइटन है, बट आप वेलबैक वाले प्लेस में, क्योंकि विदाउट गोल असिस्ट वेलबैक शायद ट्वेंटी से कम पॉइंट ही देंगे, आप इनके वाले प्लेस में ब्यूमो के साथ जा सकते हैं। तो ये ब्राइटन की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी जो मैं यहाँ से प्लेयर पिक कर रहा हूँ, डिफेंस में वेल्टमैन डंग पिक कर रहा हूँ, मिडफील्ड में मैं मैक एलिस्टर और ट्रोसार्ड को पिक कर रहा हूँ, और मैं ग्रोस और साथ में वेलबैक को भी पिक करके चल रहा हूँ। वेलबैक वाला कॉल बता दिया, इनके प्लेस में आप ब्यूमो पिक कर सकते हैं या मार्च में बन ले सकते हैं, सेव काइसीडो के साथ जा सकते हैं। पेनाल्टी अभी तक इनकी मैक एलिस्टर ने लिया, तो मैं ज्यूम कर रहा हूँ यही पेनाल्टी टेकर है। और ये मैंने इस सीजन के ब्रेंटफोर्ड के सॉरी ब्राइटन के स्टैट लिखे हैं, आप ये स्टैट देख लीजिए। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। फोर्टी सिक्स हंड्रेड के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं जो हमारा अपोनेंट है ब्रेंटफोर्ड की। तो ब्रेंटफोर्ड के लिए यानसन, नूरगार्ड और लुइस पॉटर इस मैच में बाहर हैं, तो इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। राया इनके गोलकीपर होंगे। अभी मैं इनको भी कर रहा हूँ क्योंकि I think Brighton ज़्यादा अटैक करी है ब्रेंटफोर्ड के कंपैरिजन में, तो मैं राया के साथ जा रहा हूँ। बट आपको लगता है ब्रेंटफोर्ड अपने घर में ज़्यादा अटैक करेगी तो आप ब्राइटन के गोलकीपर रॉबर्ट सेंचेस को ही पिक करके चल सकते हैं, लेकिन मैंने पिक किया है राया को। थ्री इन द बैक में ये भी खेलते हैं, एजर, मी और पिनक इनके तीन सेंटर बैक होंगे। इसके अलावा जो इनके लेफ्ट विंग बैक है हेनरी, ये चार प्लेयर आपको मिल जाएंगे डिफेंस सेक्शन में फैंटेसी प्लेटफॉर्म में। फिलहाल मैंने आपको बताया था दो डिफेंडर तो मैं यहाँ से मैंडेटरी पिक कर रहा हूँ ब्राइटन के, और मैं एक और पिक कर सकता हूँ, बट स्टिल मैं एक या दो यहाँ से भी पिक करूंगा ब्रेंटफोर्ड से, क्योंकि यहाँ पे भी इनके डिफेंस में एक दो अच्छे ऑप्शन है। फिलहाल मेरी नंबर वन चॉइस है बेन मी, जो हेडर में बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है। पिछले सीजन आपको याद होगा बर्नली में खेलते थे, यहाँ पे भी ये हेडिंग एबिलिटी शो कर रहे हैं, एक हेडेड गोल मार चुके हैं और दूसरे टैकलिंग इंटरसेप्शन वाइज भी अच्छे हैं, सिलेक्शन भी आई है। तो बेन मी को तो मैं श्योरली पिक कर रहा हूँ। अगर मेरे को यहाँ से एक से ज़्यादा पिक करना हुआ, मेरी सेकंड चॉइस रहेंगे रिको हेनरी, जो कि अटैकिंग वाइज भी अच्छा और डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, ऑल्दो बहुत ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट के मामले में कंसिस्टेंट नहीं है, बट फिलहाल के लिए मैं मी के साथ हेनरी को भी पिक करके चल रहा हूँ। लेकिन हेनरी वाले प्लेस में या तो आप ब्राइटन का थर्ड डिफेंडर भी कर सकते हैं या आप किसी एक मिडफील्डर को ऐड कर सकते हैं, बट फिलहाल मैं मी और हेनरी को पिक करके चल रहा हूँ। बाकी एजर और पिनक को अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ। मिडफील्ड में मैंने बैप्टिस्ट और डसिल्वा दोनों को इग्नोर किया, दोनों बहुत इनकंसिस्टेंट है। डसिल्वा ने शुरू शुरू में दो गोल मारे थे, लेकिन उसके बाद से कुछ ज़्यादा खास किया नहीं और दोनों फुल नाइन्टी मिनट भी लास्ट नहीं करते। फिलहाल मैं मिडफील्ड में जेनसन को अभी के लिए शोली पिक करके चल रहा हूँ। इस टीम के सबसे क्रिएटिव प्लेयर यही है, सारे कॉर्नर किक लेते हैं और विदाउट गोल असिस्ट अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, एक गोल और दो असिस्ट किए हैं। तो अभी के लिए मैं जेनसन के साथ जा रहा हूँ। बाकी डसिल्वा में बैप्टिस्ट मैंने बता दिया, ये दोनों को मैं इग्नोर कर रहा हूँ। हिकी आपके लिए एक और अच्छे ऑप्शन रह सकते हैं मिडफील्ड सेक्शन में, ये बंदा डिफेंसिव वर्क भी करता है और ये गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है एज अ विंग बैक खेलते हुए। अभी तक गोल असिस्ट तो नहीं आया, बट आई थिंक जिस तरह का परफॉर्मेंस कर रहा है आ सकता है सीजन में बात बात के मैचेस में। फिलहाल के लिए अगर आपको लगता है मिडफील्ड में एक और प्लेयर आपको ब्रेंटफर्ड से पिक करना चाहिए, हिकी ऑप्शन हो सकता है। मैंने पिक तो नहीं किया है लेकिन ये विदाउट गोल असिस्ट ठीक ठाक पॉइंट दे सकता है। टॉनी इनका टेलिस्मैन है, पेनाल्टी टेकर भी यही है, मेन गोल स्कोरर यही है, टॉप स्कोरर सीजन का छह गोल दो असिस्ट के साथ मस्ट पिक रहेंगे। अगर आप एक ड्रॉ के लिए जा रहे हैं या ब्रेंटफर्ड विक्ट्री के लिए जा रहे हैं, टॉनी कैप्टन वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन रहेंगे इस मैच में। ब्यूमो को मैंने अभी के लिए पिक तो नहीं किया है, लेकिन अगर आपको लगता है डैनी वेलबैक फ्लॉप जाएंगे आप ब्यूमो के साथ चले जाना। बट ब्यूमो का ये वाला season up to the mark नहीं जा रहा है, सिर्फ दो गोल मारे हैं। दूसरी चीज लास्ट तीन मैचेस से सिक्सटी मिनट के मार्क में सब्सिट्यूट भी हो जा रहे हैं। बट अपने घर में खेल लिया ब्रेंटफर्ड, फैंस इनके तरफ होंगे तो मे भी हो सकता है ब्यूमो एक्स्ट्रा मोटिवेटेड हो गए, गोल वगैरह कर दे और पास्ट में इनने काफी अच्छा भी खेला है तो आपको लगता है अच्छा करेंगे, आप सीधे सीधे वहां से डैनी वेलबैक ड्रॉप करके, या आपको लग रहा है जो भी फ्लॉप होगा ग्रॉस फ्लॉप होगा उसको ड्रॉप करके आप एम ब्यूमो को पिक करके चल सकते हैं। तो ये ब्रेंटफर्ड की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी जो मैं यहाँ से प्लेयर्स पिक कर रहा हूँ, मैं गोलकीपर पिक कर रहा हूँ, मैं मैनमी को भी कर रहा हूँ और रिको हेनरी को डिफेंसिव भी कर रहा हूँ, साथ ही मैं टोनी को फॉरवर्ड सेक्शन से और जेनसन को भी कर रहा हूँ। ब्यूमो आपके लिए ऑप्शन हो सकते हैं, मिडफील्ड में आपके लिए हिकी एक ऑप्शन हो सकते हैं। फिलहाल ये मैंने सीएन के ब्रेंटफर्ड सॉरी हाँ ब्रेंटफर्ड के स्टेट लिखे हैं, थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है ब्रेंटफर्ड ब्राइटन में। फिलहाल फिलहाल ये मैंने इस सीजन के ब्रेंटफर्ड के स्टेट लिखे हैं, आप ये स्टेट देख लीजिए और पेनल्टी इनकी टोनी लेने वाले हैं। अभी जो मेरी prediction रहेगी इस मैच की, मैं एक टू टू ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ, दूसरी मेरी एक नैरो टू वन ब्राइटन विक्ट्री है। मैंने आपको कहा मैं स्लाइट फेवरेट ब्राइटन को कर रहा हूँ, बट अगर ये टू वन ब्रेंटफर्ड होता है तो भी मेरे को बहुत ज़्यादा सरप्राइज नहीं होगा। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं एक जीरो जीरो ड्रॉ वाला कॉम्बिनेशन जरूर ले आना। ऐसे मैचेस में बहुत बार ऐसा होता है ना जहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि दोनों जगह से गोल आएगा, कभी कभी ये मैचेस गोललेस ड्रॉ में भी एंड हो जाते हैं। तो जीएल में ये चीज आप जरूर ट्राई कर लेना, एक गोललेस ड्रॉ वाली टीम। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर मैंने राया लिए हैं, आप यहाँ पे रॉबर्ट सेंचेज ले सकते हैं। दो डिफेंडर मैंने ब्रेंटफर्ड से लिए मी और हेनरी, दो मैंने यहाँ से लिए डंक और वेल्टमैन। मिडफील्ड में मैंने ट्रोसार्ड और मैकलिस्टर यहाँ से लिए हैं ब्राइटन से, ब्रेंटफर्ड से मैंने जेनसन लिए हैं। फॉरवर्ड में मैंने टोनी लिए हैं, ग्रॉस लिए और वेलबैक लिए। आपको लग रहा है वेलबैक फ्लॉप जाएंगे, सिंपली हटाइए, इनके प्लेस में आपको लग रहा है ब्यूमो अच्छा करेंगे तो आप वेलबैक वाले प्लेस में सीधे सीधे एम ब्यूमो के साथ जा सकते हैं। फिलहाल मैं एक टू टू ड्रॉ के लिए जा रहा हूँ या एक टू वन ब्राइटन विक्ट्री के लिए जा रहा हूँ। अभी के लिए मैंने कैप्टनसी ट्रोसार्ड को दी है जिस तरह के फॉर्म में। वाइस कैप्टनसी में मेरे पास टोनी अच्छा ऑप्शन है अपोनेंट से। अगर आपको लग रहा है ब्राइटन ज़्यादा अच्छा करेगी, आप ग्रॉस मैकलिस्टर वेलबैक में किसी को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। या आपको लग रहा है ब्रेंटफर्ड अपने घर में ज़्यादा अच्छा करेगी, आप टोनी को कैप्टनसी देके इनमें से किसी को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से, उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।